नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT Exam सितंबर 2023 के लिए कंप्यूटर के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा CPCT Exam सितंबर 2023 के लिए पार्ट नंबर 19 है। इस वीडियो में हम CPCT Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी CPCT Exam में पूछे जा चुके हैं। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिल जाते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें क्योंकि पेपर में एक क्वेश्चन से संबंधित कई प्रकार के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, एमएस वर्ड के लेआउट टैब में निम्नलिखित में से किस समूह में इंडेंटेशन विकल्प के लिए सेटिंग्स मौजूद होती हैं? एमएस वर्ड के लेआउट टैब में निम्नलिखित में से किस समूह में इंडेंटेशन विकल्प के लिए सेटिंग्स मौजूद होती हैं? पहला क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड से, एमएस वर्ड जो कि एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है, एमएस वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है जो कि हमें टेक्स्ट को टाइप करने की, एडिट करने की, सेव करने की, प्रिंट करने की सुविधा प्रदान करता है। क्वेश्चन हमसे पूछा गया है एमएस वर्ड के लेआउट टैब में निम्नलिखित में से किस ग्रुप में इंडेंटेशन ऑप्शन के लिए सेटिंग्स अवेलेबल होती हैं। एमएस वर्ड में यदि हमें इंडेंट को सेट करना है, इंडेंट को, तो हम कहां से कर सकते हैं? इंडेंट ऑप्शन एमएस वर्ड में दो जगह से आप यूज कर सकते हैं। एक तो होम टैब में, होम टैब में पैराग्राफ ग्रुप होता है, होम टैब में पैराग्राफ ग्रुप होता है। इसके अलावा लेआउट टैब में भी पैराग्राफ ग्रुप होता है। जो इंडेंटेशन है वह पैराग्राफ फॉर्मेटिंग का ऑप्शन है। पैराग्राफ क्या होता है? पैराग्राफ सिंगल या मल्टीपल सेंटेंस का कलेक्शन होता है। जब हम एक एंटर की प्रेस करते हैं, एंटर की, तब एक नया पैराग्राफ क्रिएट होता है। एक पैराग्राफ सिंगल या मल्टीपल सेंटेंस का कलेक्शन होता है। एंटर की को प्रेस करने पर नया पैराग्राफ क्रिएट होता है। पैराग्राफ ग्रुप होम टैब में भी होता है और लेआउट टैब में भी होता है। जो पैराग्राफ ग्रुप है वह होम टैब में भी होता है और लेआउट टैब में भी होता है, जिसके द्वारा हम इंडेंटेशन को सेट कर सकते हैं। इंडेंटेशन क्या होता है? इंडेंटेशन जब हम पेज पर कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं, पेज पर कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं तो टेक्स्ट के पहले मतलब लेफ्ट में और टेक्स्ट के बाद मतलब राइट में जो ब्लैंक एरिया छोड़ा जाता है, जो ब्लैंक स्पेस छोड़ा जाता है, उसे कहा जाता है इंडेंट।
टेक्स्ट के पहले मतलब लेफ्ट में और टेक्स्ट के बाद मतलब राइट में जो ब्लैंक स्पेस छोड़ा जाता है उसे कहा जाता है इंडेंट। एमएस वर्ड में चार प्रकार के इंडेंट होते हैं, चार प्रकार के। एक होता है लेफ्ट इंडेंट, एक होता है राइट इंडेंट, एक होता है first line indent, first line indent और एक होता है हैंगिंग इंडेंट। एमएस वर्ड में चार प्रकार के इंडेंट होते हैं, एक लेफ्ट इंडेंट, एक राइट इंडेंट, एक फर्स्ट लाइन इंडेंट और एक हैंगिंग इंडेंट। इंडेंट को हम पैराग्राफ ग्रुप से यूज करते हैं। पैराग्राफ ग्रुप होम टैब में भी होता है और लेआउट टैब में भी होता है। यहां पर आपको चार शॉर्टकट की भी तैयार करनी है, चार शॉर्टकट की। इंक्रीज इंडेंट की, इंक्रीज इंडेंट की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एम। इंडेंट को बढ़ाने की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल एम। जबकि डिक्रीज इंडेंट की, डिक्रीज इंडेंट की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट एम। इंडेंट को बढ़ाना है तो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल एम और इंडेंट को घटाना है, डिक्रीज करना है तो शॉर्टकट की होती है control shift M. Hanging indent, hanging indent की शॉर्टकट की होती है control plus T. Control plus T hanging indent को सेट करने की शॉर्टकट की है और हैंगिंग इंडेंट को यदि रिमूव करना है, हटाना है, control shift T hanging indent को हटाने की शॉर्टकट की है। कंट्रोल टी से हैंगिंग इंडेंट को इंक्रीज किया जाता है और कंट्रोल शिफ्ट टी से हैंगिंग इंडेंट को घटाया जाता है, रिमूव किया जाता है। तो आप देख सकते हैं इंडेंट से संबंधित कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। एक क्वेश्चन के अंदर भी दस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। हमारा यही प्रयास होता है कि जब हम आपको एक क्वेश्चन तैयार कराएं तो उससे संबंधित समस्त प्रकार की इंफॉर्मेशन भी प्रदान कर दें, क्योंकि पेपर में हो सकता है यह क्वेश्चन ना आए जो आपने तैयार किया, लेकिन उस क्वेश्चन से संबंधित कई प्रकार के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आप जो भी चीजें यहां पर समझते हैं इनको नोट जरूर किया करें, क्योंकि एक क्वेश्चन से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया था एमएस वर्ड के लेआउट टैब में निम्नलिखित में से किस ग्रुप में इंडेंटेशन विकल्प के लिए सेटिंग्स मौजूद होती हैं। इंडेंटेशन तो पैराग्राफ का फीचर है, पैराग्राफ का ऑप्शन है, और पैराग्राफ ग्रुप कहां कहां प्राप्त होता है? होम टैब में और लेआउट टैब में। इंडेंट कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के, left indent, right indent, first line indent और हैंगिंग इंडेंट। इंडेंट को बढ़ाने की शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल एम। इंडेंट को घटाने की शॉर्टकट की क्या है? Control shift M. Hanging indent की शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल टी। हैंगिंग इंडेंट को हटाने की, घटाने की शॉर्टकट की क्या है? Control shift T. इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर।
यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है। एमएस वर्ड में जब हम कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं तो टेक्स्ट के लेफ्ट में और राइट में जो ब्लैंक एरिया छोड़ा जाता है उसे कहा जाता है इंडेंट। इंडेंट पैराग्राफ ग्रुप के अंतर्गत आता है। पैराग्राफ का फीचर होता है इंडेंट। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग के अंतर्गत हम इंडेंट का यूज करते हैं। होम टैब में भी पैराग्राफ ग्रुप होता है और लेआउट टैब में भी पैराग्राफ ग्रुप होता है। होम टैब में और लेआउट टैब में पैराग्राफ ग्रुप होता है। हम दोनों जगह से इंडेंट को सेट कर सकते हैं। इंडेंट टोटल चार प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के। एक होता है लेफ्ट इंडेंट, एक होता है राइट इंडेंट। स्पेशल इंडेंट के अंदर दो इंडेंट होते हैं, एक होता है फर्स्ट लाइन इंडेंट, एक होता है हैंगिंग इंडेंट। चार प्रकार के इंडेंट होते हैं। इंडेंट को बढ़ाने की शॉर्टकट की है कंट्रोल एम और इंडेंट को घटाने की शॉर्टकट की है control shift M. Control T से हैंगिंग इंडेंट सेट होता है, हैंगिंग इंडेंट, और कंट्रोल शिफ्ट टी से हैंगिंग इंडेंट को घटाया जाता है। यहां पर हमने इंडेंट से संबंधित कई प्रकार की इंफॉर्मेशन को समझा। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पैराग्राफ। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा असंख्य कंप्यूटरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का एक वैश्विक नेटवर्क है? निम्नलिखित में से कौन सा असंख्य कंप्यूटरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का एक वैश्विक नेटवर्क है? एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है जो कि कंप्यूटर नेटवर्क से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा अनलिमिटेड, मतलब ऐसे कंप्यूटर जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, असंख्य कंप्यूटर, अनलिमिटेड कह सकते जिसे हम अनकाउंटेबल कंप्यूटर्स और अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का एक ग्लोबल नेटवर्क है। ग्लोबल नेटवर्क है हमसे पूछा गया है। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? कंप्यूटर नेटवर्क एक ऐसा ग्रुप होता है मल्टीपल डिवाइसेस और कंप्यूटर का जो आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क मल्टीपल कंप्यूटर और डिवाइसेस का ग्रुप होता है, कलेक्शन होता है। कंप्यूटर नेटवर्क का यूज इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए किया जाता है। कई प्रकार के कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा असंख्य कंप्यूटरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का एक वैश्विक नेटवर्क है। वैश्विक नेटवर्क मतलब ग्लोबल नेटवर्क है जो पूरी दुनिया में फैला है, वह होगा इंटरनेट। इंटरनेट एक ऐसा नेटवर्क है जो कि पूरी दुनिया में फैला हुआ है, ग्लोबल नेटवर्क है। इंटरनेट का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल नेटवर्क या इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। इंटरनेशनल नेटवर्क या इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। इंटरनेट एक वैन नेटवर्क का एग्जाम्पल है। वैन, वैन मतलब wide area network. Wide area network होता है इंटरनेट, और इंटरनेट को नेटवर्क ऑफ नेटवर्क भी कहा जाता है। नेटवर्क ऑफ नेटवर्क इंटरनेट को कहा जाता है, मतलब कई नेटवर्क को आपस में मिलाकर इंटरनेट बना हुआ है। तो इंटरनेट एक वाइड एरिया नेटवर्क है, वैन नेटवर्क का एग्जाम्पल है, एक ग्लोबल नेटवर्क है जिसमें असंख्य कंप्यूटरों और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट किया गया है। एक ग्लोबल नेटवर्क है और इंटरनेट को नेटवर्क ऑफ नेटवर्क भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, internet. Internet मतलब इंटरकनेक्टेड नेटवर्क या इंटरनेशनल नेटवर्क, जो कि नेटवर्क का नेटवर्क होता है और यह वाइड एरिया नेटवर्क का एग्जाम्पल होता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D. Local area network क्या है? लोकल एरिया नेटवर्क लैन नेटवर्क होता है, लैन, जो कि एक फिक्स रेंज के अंदर नेटवर्किंग करने के लिए यूज किया जाता है। लोकल एरिया नेटवर्क गेटवे एक नेटवर्किंग डिवाइस है, ब्रिज भी एक नेटवर्किंग डिवाइस है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इंटरनेट असंख्य कंप्यूटरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का एक वैश्विक नेटवर्क है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंटर ड्राइवर स्थापित करने से पहले न्यूनतम आवश्यकता क्या है? प्रिंटर ड्राइवर स्थापित करने से पहले न्यूनतम आवश्यकता क्या है? एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है जो कि प्रिंटर से संबंधित है। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है, आउटपुट डिवाइस। प्रिंटर एक हार्डवेयर डिवाइस होती है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर एक हार्डवेयर डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर एक हार्डवेयर डिवाइस है, लेकिन प्रिंटर को कंट्रोल करने के लिए एक सॉफ्टवेयर की भी आवश्यकता होती है। प्रिंटर है तो हार्डवेयर डिवाइस, लेकिन प्रिंटर को कंट्रोल करने के लिए एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है जिसे कहा जाता है प्रिंटर ड्राइवर। प्रिंटर ड्राइवर क्या है? प्रिंटर ड्राइवर एक सॉफ्टवेयर है जो कि प्रिंटर को ऑपरेट करने के लिए, प्रिंटर को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। जो भी हार्डवेयर डिवाइस होती हैं वह होती तो हार्डवेयर हैं, लेकिन उनको कंट्रोल करने के लिए एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। वह सॉफ्टवेयर उस हार्डवेयर डिवाइस का ड्राइवर कहलाता है। मतलब जैसे कि प्रिंटर है, स्कैनर है, मॉडेम है, जो भी स्पेशल टाइप की हार्डवेयर डिवाइस होती हैं, इनको कंट्रोल करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। यह सॉफ्टवेयर कहलाता है उस डिवाइस का ड्राइवर। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है प्रिंटर ड्राइवर मतलब प्रिंटर सॉफ्टवेयर स्थापित करने से पहले, स्थापित मतलब इंस्टॉल करने से पहले न्यूनतम आवश्यकता क्या है? यदि हमें किसी कंप्यूटर पर प्रिंटर का ड्राइवर, प्रिंटर का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है तो सबसे पहले हमें एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट में लॉगिन करना होगा। एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट में कंप्यूटर सिस्टम पर मल्टीपल टाइप के यूजर अकाउंट बने होते हैं, गेस्ट अकाउंट, एडमिन अकाउंट। तो यदि हमें कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है, अनइंस्टॉल करना है, तो सबसे पहले हमें एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट में लॉगिन करना होगा। एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट वह अकाउंट है जिसके पास कंप्यूटर सिस्टम पर सभी प्रकार के ऑपरेशन परफॉर्म करने के अधिकार होते हैं, परमिशन होती हैं। तो यदि हमें प्रिंटर ड्राइवर को, मतलब प्रिंटर के सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है, तो सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट में लॉगिन करना होगा। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर सोर्स कोड के साथ उपयोगकर्ताओं के लिए उपलब्ध है? उपयोगकर्ता इस सॉफ्टवेयर को स्वतंत्र रूप से वितरित और मॉडिफाई कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर में अतिरिक्त फीचर जोड़ सकते हैं। एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर सोर्स कोड के साथ, सोर्स कोड के साथ उपयोगकर्ताओं के लिए, मतलब यूजर्स के लिए उपलब्ध है, अवेलेबल है। उपयोगकर्ता इस सॉफ्टवेयर को स्वतंत्र रूप से, मतलब इंडिपेंडेंटली, स्वतंत्र रूप से वितरित और मॉडिफाई कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर में अतिरिक्त फीचर जोड़ सकते हैं। सॉफ्टवेयर से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है, सॉफ्टवेयर से संबंधित। सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर होता है group of instruction, group of instructions. Computer को दिए गए निर्देशों के समूह को कहा जाता है सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों के समूह को या ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शन को कहा जाता है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर होता है ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शन, मतलब कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों का समूह सॉफ्टवेयर कहलाता है। सॉफ्टवेयर को बनाने में जो कोडिंग होती है, कोडिंग होती है प्रोग्रामिंग, यदि वह हाई लेवल लैंग्वेज में की जाती है, हाई लेवल लैंग्वेज में, तो उस कोडिंग को कहा जाता है सोर्स कोड। सॉफ्टवेयर को बनाने में यदि हाई लेवल लैंग्वेज का यूज किया गया है, हाई लेवल लैंग्वेज का, तो उस हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को, बनाए गए प्रोग्राम को कहा जाता है सोर्स कोड। हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर सोर्स कोड के साथ, सोर्स कोड मतलब उसकी कोडिंग के साथ उपयोगकर्ताओं के लिए उपलब्ध है, मतलब जो सॉफ्टवेयर यूजर को दिया जाता है उस सॉफ्टवेयर की कोडिंग भी, उस सॉफ्टवेयर को बनाने में जो कोडिंग प्रोग्रामिंग की गई है वह भी यूजर को दे दी जाती है। उपयोगकर्ता मतलब यूजर इस सॉफ्टवेयर को इंडिपेंडेंटली वितरित मतलब डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है और मॉडिफाई मतलब चेंज कर सकता है और सॉफ्टवेयर में अतिरिक्त फीचर जोड़ सकते हैं। तो ऐसा कौन सा सॉफ्टवेयर होता है जो कि यूजर को सॉफ्टवेयर के साथ उसका कोड भी दे दिया जाता है, कोडिंग भी दे दी जाती है और यूजर उस सॉफ्टवेयर में बदलाव कर सकता है, नए फीचर को जोड़ सकता है और उस सॉफ्टवेयर को आगे डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकता है।
हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, ऐसे कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि यूजर को दे दिए जाते हैं चलाने के लिए, साथ ही साथ उनकी कोडिंग भी यूजर को दी जाती है और यूजर उस कोडिंग को बदलकर सॉफ्टवेयर को बदल सकता है, सॉफ्टवेयर में नए फीचर ऐड कर सकता है और सॉफ्टवेयर को डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। ऐसे सॉफ्टवेयर कहलाते हैं open source software. Open source software मतलब वह सॉफ्टवेयर जिनका सोर्स कोड, सोर्स कोड मतलब कोडिंग भी यूजर देख सकता है और उसमें चेंजेस कर सकता है, वह कहलाते हैं open source software. Open source software मतलब जिनका सोर्स कोड, सोर्स कोड मतलब कोडिंग यूजर देख सकता है और उसमें बदलाव भी कर सकता है, वह कहलाते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। जबकि एक होते हैं closed source software. Closed source software मतलब ऐसे सॉफ्टवेयर जिनकी कोडिंग यूजर नहीं देख सकता है, जिनकी कोडिंग में यूजर बदलाव नहीं कर सकता है, वह कहलाते हैं closed source software. Open source software वह होते हैं जिनकी कोडिंग को यूजर देख सकता है, बदल सकता है, जबकि क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर की कोडिंग को यूजर देख ही नहीं सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, open source. Open source software वह सॉफ्टवेयर कहलाते हैं जिनकी कोडिंग को मतलब सोर्स कोड को यूजर देख भी सकता है, चेंज भी कर सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस डिवाइस को इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों के रूप में माना जाता है? निम्नलिखित में से किस डिवाइस को इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों के रूप में माना जाता है? हमें चार डिवाइस के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है इनमें से कौन सी ऐसी डिवाइस है जो इनपुट डिवाइस भी है और आउटपुट डिवाइस भी है। इनपुट डिवाइस वह कहलाती हैं जिनके द्वारा डेटा को कंप्यूटर में भेजा जाता है और आउटपुट डिवाइस वह कहलाती हैं जिन पर आउटपुट को शो किया जाता है। हमें चार डिवाइस के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस डिवाइस को इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दोनों के रूप में माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? यूएसबी ड्राइव। यूएसबी ड्राइव मतलब पेन ड्राइव। यूएसबी ड्राइव मतलब पेन ड्राइव, जिसे फ्लैश ड्राइव भी कहा जाता है, फ्लैश ड्राइव भी कहा जाता है, जिसे थंब ड्राइव भी कहा जाता है, थंब ड्राइव। पेन ड्राइव को कई नाम से जाना जाता है, USB drive, pen drive, flash drive, thumb drive, portable drive. Portable, portable मतलब जिसको आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सके। पोर्टेबल स्टोरेज डिवाइस भी होती है पेन ड्राइव। ऑप्शन नंबर बी क्या है? प्लोटर। प्लोटर तो एक आउटपुट डिवाइस है। प्लोटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट देता है। जो बड़ी साइज के फ्लैक्स होते हैं, होर्डिंग्स होते हैं, बैनर होते हैं, उनको प्लोटर से प्रिंट किया जाता। कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट देता है। तो प्लोटर, प्रिंटर और कीबोर्ड यह तो या फिर इनपुट डिवाइस होंगे या फिर आउटपुट डिवाइस होंगे। लेकिन जो यूएसबी ड्राइव है, यूएसबी ड्राइव मतलब pen drive, flash drive, thumb drive, portable drive, यह एक ऐसी डिवाइस है जो इनपुट डिवाइस भी होती है और आउटपुट डिवाइस भी होती है। मतलब हम पेन ड्राइव में डेटा को राइट भी कर सकते हैं, मतलब स्टोर कर सकते हैं, और पेन ड्राइव से डेटा को रीड भी कर सकते हैं, मतलब प्राप्त भी कर सकते हैं। तो पेन ड्राइव मतलब एक ऐसी डिवाइस है जो इनपुट डिवाइस भी होती है, आउटपुट डिवाइस भी होती है। पेन ड्राइव को कई नाम से जाना जाता है, pen drive, USB drive, flash drive, thumb drive, portable drive. और पेन ड्राइव सेकेंडरी मेमोरी का एक टाइप है, सेकेंडरी मेमोरी का एक टाइप यूएसबी का फुल फॉर्म होता है universal serial bus, universal serial bus. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, USB drive. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक नेटवर्क स्विचिंग तकनीक नहीं है? निम्न में से कौन सी एक नेटवर्क स्विचिंग तकनीक नहीं है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से पूछा गया है। निम्न में से कौन सी एक नेटवर्क स्विचिंग तकनीक नहीं है? नेटवर्क में तीन प्रकार की स्विचिंग टेक्निक यूज की जाती हैं। कंप्यूटर नेटवर्क में तीन प्रकार की स्विचिंग टेक्निक यूज की जाती हैं। यह टेक्निक एक स्थान से दूसरे स्थान तक डेटा को ट्रांसफर करने के लिए यूज की जाती हैं। मतलब एक कंप्यूटर का डेटा जब हम किसी दूसरे कंप्यूटर पर ट्रांसफर करते हैं तो उस डेटा को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक भेजने के लिए स्विचिंग टेक्निक यूज की जाती हैं, जो कि तीन होती हैं, सर्किट स्विचिंग, पैकेट स्विचिंग और message switching. Circuit switching, packet switching और मैसेज स्विचिंग, लेकिन कंटेंट स्विचिंग नाम की कोई स्विचिंग टेक्निक नहीं होती है। सर्किट स्विचिंग होती है, पैकेट स्विचिंग होती है, मैसेज स्विचिंग होती है, कंटेंट स्विचिंग नाम की कोई टेक्निक नहीं होती है। आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, इंटरनेट पर, इंटरनेट पर पैकेट स्विचिंग का यूज किया जाता है। पैकेट स्विचिंग का इंटरनेट पर पैकेट स्विचिंग का यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, content switching network switching technique नहीं है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ को क्या कहा जाता है? अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ को क्या कहा जाता है? वेबसाइट के मेन पेज को क्या कहा जाता है? जब हम कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो उस वेबसाइट का जो फर्स्ट पेज होता है उसे क्या कहा जाता है? वेबसाइट के फर्स्ट पेज को या मेन पेज को या मुख्य पृष्ठ को होम पेज कहा जाता है। होम पेज एक वेबसाइट का जो पहला पेज होता है, फर्स्ट पेज होता है, एंट्री पेज होता है, मेन पेज होता है, वह कहलाता है होम पेज। एक वेबसाइट मल्टीपल वेब पेजेस से मिलकर बनी होती है। वेब पेजेस से एक वेबसाइट मल्टीपल वेब पेजेस का कलेक्शन होती है। वेब पेज मतलब वेबसाइट का पेज। और यदि हमें वेबसाइट को या वेब पेज को ओपन करना है तो हमें वेब ब्राउजर की आवश्यकता होती है। वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर जो कि एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका उपयोग वेब पेज और वेबसाइट को ओपन करने के लिए किया जाता है। वेबसाइट का जो फर्स्ट पेज होता है, मेन पेज होता है, उसे कहा जाता है होम पेज। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, home page. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रिबन टैब में स्पेलिंग कमांड दिखाई देती है? किस रिबन टैब में स्पेलिंग कमांड दिखाई देती है? एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, किस रिबन टैब में स्पेलिंग कमांड शो होती है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है, किस रिबन टैब में स्पेलिंग कमांड दिखाई देती है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है, जो कि स्पेलिंग एंड ग्रामर नाम के फीचर से संबंधित है। Spelling and grammar, spelling and grammar नाम का एक फीचर होता है एमएस वर्ड में, एमएस एक्सेल में, एमएस पावर पॉइंट में, जो कि स्पेलिंग और ग्रामर को चेक करने के लिए और करेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। जब हम एमएस वर्ड में कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं, कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं और यदि किसी शब्द के नीचे, किसी टेक्स्ट के नीचे रेड कलर की अंडरलाइन शो होती है, रेड कलर की अंडरलाइन, तो वहां पर स्पेलिंग की मिस्टेक होती है, स्पेलिंग की। किसी शब्द के नीचे यदि आपको इस प्रकार की जिगजैग लाइन, जिगजैग लाइन कहलाती है यह जिगजैग लाइन, आपने देखा होगा इस प्रकार की स्टाइल में होती है। यदि किसी शब्द के नीचे रेड कलर की जिगजैग लाइन शो होती है तो वहां पर स्पेलिंग की मिस्टेक होती है। और यदि किसी शब्द के नीचे आपको ग्रीन कलर की या ब्लू कलर की जिगजैग लाइन शो की जाती है तो वहां पर ग्रामर की मिस्टेक होती है। एमएस वर्ड के ओल्ड वर्जन्स में ग्रीन कलर से ग्रामर की मिस्टेक को रिप्रेजेंट किया जाता था। एमएस वर्ड के न्यू वर्जन्स में ग्रामर की मिस्टेक को ब्लू कलर से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो जब आप एमएस वर्ड में टाइपिंग करते हैं और यदि किसी शब्द के नीचे आपको रेड कलर की जिगजैग लाइन शो की जाती है तो वहां पर स्पेलिंग की मिस्टेक होती है। और यदि आपको ब्लू कलर की या ग्रीन कलर की अंडरलाइन शो की जाती है तो वहां पर ग्रामर की मिस्टेक होती है। स्पेलिंग और ग्रामर की मिस्टेक को सही करने के लिए एक स्पेलिंग एंड ग्रामर नाम का फीचर होता है जो कि एमएस वर्ड के रिव्यू टैब में प्राप्त होता है, रिव्यू टैब में और प्रूफिंग ग्रुप में प्राप्त होता है। प्रूफिंग ग्रुप में टैब होगा रिव्यू, ग्रुप होगा प्रूफिंग और इसकी शॉर्टकट की होती है एफ सेवन। एफ सेवन जो रिव्यू टैब है इसके अंदर होता है प्रूफिंग ग्रुप, जहां पर स्पेलिंग एंड ग्रामर नाम का ऑप्शन मिलता है जिसकी शॉर्टकट की होती है एफ सेवन। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। एमएस वर्ड के रिव्यू टैब में पहला ग्रुप होता है कौन सा ग्रुप? प्रूफिंग ग्रुप। और प्रूफिंग ग्रुप के अंदर स्पेलिंग एंड ग्रामर, थिसोरस और वर्ड काउंट तीन ऑप्शन होते हैं। हमसे पूछा गया था स्पेलिंग कमांड जो कि प्रूफिंग ग्रुप में रिव्यू टैब में प्राप्त होता है, इसकी शॉर्टकट की होती है एफ सेवन। एफ सेवन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, spelling command review tab में प्राप्त होती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि हम टेक्स्ट की प्रविष्टि के लिए टेबल कॉलम के माध्यम से दोहराव के लिए टैब की दबाते हैं तो एमएस वर्ड डिफॉल्ट रूप से प्रत्येक पंक्ति में ब्लैंक को कैपिटल कर देता है। यदि हम टेक्स्ट की प्रविष्टि के लिए टेबल कॉलम के माध्यम से दोहराव के लिए टैब की दबाते हैं तो एमएस वर्ड डिफॉल्ट रूप से प्रत्येक पंक्ति में ब्लैंक को कैपिटल कर देता है। यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड से, जो कि टेबल टॉपिक से संबंधित है, टेबल से। टेबल क्या होती है? टेबल मल्टीपल रो और मल्टीपल कॉलम का कलेक्शन होती है। एक टेबल मल्टीपल रो और मल्टीपल कॉलम का कलेक्शन होती है। टेबल में यह रो होती है रो, और इन्हें कहा जाता है कॉलम। हॉरिजॉन्टल होती हैं रो और वर्टिकल होते हैं कॉलम। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, जब हम टेबल में एंट्री करते हैं, टेक्स्ट की प्रविष्टि मतलब एंट्री के लिए टेबल कॉलम के माध्यम से दोहराव के लिए टैब की दबाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने एक एंट्री इस कॉलम में कर दी, अब हम टैब की दबाएंगे तो अगले कॉलम में हमारा कर्सर पहुंच जाएगा, मतलब दूसरी एंट्री होगी। तो एमएस वर्ड डिफॉल्ट रूप से प्रत्येक पंक्ति में ब्लैंक को कैपिटल कर देता है। टेबल से क्वेश्चन पूछा गया है, टेबल क्या होती है? टेबल मल्टीपल रो और कॉलम का कलेक्शन होती है। एमएस वर्ड में टेबल बनाने के लिए इंसर्ट टैब का यूज किया जाता है। इंसर्ट टैब का, इंसर्ट टैब के द्वारा हम टेबल बना सकते हैं। हमने एक कॉलम में एंट्री कर ली, अब यदि हम दूसरे कॉलम में जाना चाहते हैं तो हम टैब की को प्रेस करते हैं, टैब की को, और टैब की दबाकर हमारा कर्सर नेक्स्ट कॉलम में आ जाता है। अब हम जब यहाँ पर नई एंट्री करेंगे तो जो भी हम शब्द लिखेंगे, जो भी वर्ड लिखेंगे, उसका पहला अक्षर ऑटोमेटिक कैपिटल कर दिया जाएगा। आप टेबल में जब नई एंट्री नए कॉलम में करेंगे तो पहला अक्षर ऑटोमेटिक क्या कर दिया जाता है, कैपिटल कर दिया जाता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। जब हम टैब की दबाते हैं और नई एंट्री करते हैं तो ऑटोमेटिक एमएस वर्ड उस कॉलम में भरे गए डेटा में पहले अक्षर को, फर्स्ट कैरेक्टर को कैपिटल कर देता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। इसे हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं एमएस वर्ड पर। यदि हम एमएस वर्ड में कोई टेबल बनाना चाहते हैं तो हम इंसर्ट टैब को सिलेक्ट करेंगे। यहां पर टेबल ग्रुप होता है जिसमें हमें टेबल बनाने के कई ऑप्शन दिए जाते हैं। हमने यहां पर एक सैंपल टेबल बनाई है। फॉर एग्जाम्पल हमने पहले कॉलम में लिखा नेम, अब हमें दूसरे कॉलम पर जाना है तो हम टैब की को प्रेस करेंगे। यहां पर हमने लिखा क्लास। आप देखेंगे क्लास को हमने पूरा स्मॉल में लिखा है, लेकिन जैसे ही हम टैब की दबाएंगे तो क्लास का सी क्या हो गया, कैपिटल हो गया। ऐसे ही हमने लास्ट कॉलम में लिखा सिटी, फिर हमने टैब की को दबाया तो सिटी का सी क्या हो गया, कैपिटल हो गया। क्योंकि एमएस वर्ड में बाय डिफॉल्ट टेबल में जो भी कॉलम में डेटा टाइप किया जाता है उसका फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल कर दिया जाता है। इसी का हमसे क्वेश्चन पूछा गया था। और यदि आप इसे ऑफ करना चाहते हो, बंद करना चाहते हो, तो आप फाइल मेन्यू पर क्लिक करें, ऑप्शंस को सिलेक्ट करें। ऑप्शंस में प्रूफिंग ग्रुप होता है, प्रूफिंग ग्रुप। प्रूफिंग ग्रुप के अंदर एक ऑप्शन होता है auto correct option. Auto correct option, auto correct में हमें एक ऑप्शन दिया जाता है capitalise first letter of table cell. Capitalise first letter of table cell. यदि इसे हम बंद कर देंगे तो अब हमारे टेबल के कॉलम में जो डेटा टाइप किया जाएगा उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल नहीं होगा। यह ऑप्शन बाय डिफॉल्ट ऑन होता है, इसीलिए टेबल के सेल में हम जो भी डेटा भरते हैं उसका पहला अक्षर ऑटोमेटिक कैपिटल कर दिया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, सतीश जहां काम करता है उस कंपनी का स्टाइल गाइड सभी प्रेस विज्ञप्तियों में डेढ़ इंच का मार्जिन देने पर जोर देती है। इसके लिए उसे नीचे दिए गए विकल्पों में से किस प्रकार के मार्जिन को चुनना चाहिए। एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है जो कि एमएस वर्ड से लिया गया है। सतीश जहां काम करता है उस कंपनी का स्टाइल गाइड सभी प्रेस विज्ञप्तियों में डेढ़ इंच का मार्जिन देने पर जोर देती है। इसके लिए उसे नीचे दिए गए विकल्पों में से किस प्रकार के मार्जिन को चुनना चाहिए। एमएस वर्ड का क्वेश्चन है जो कि मार्जिन से संबंधित है। एक सतीश नाम का यूजर है, वो जिस कंपनी में वर्क करता है उस कंपनी का जो स्टाइल गाइड है उसके द्वारा बोला गया है कि आप जब भी कोई प्रेस विज्ञप्ति बनाएंगे तो उसमें आपको ऑल साइड पर 1.5 इंच का मतलब डेढ़ इंच का मार्जिन देना है। तो उसके लिए उसे किस मार्जिन स्टाइल को चुनना होगा, यह हमसे पूछा गया है। यह क्वेश्चन मार्जिन से संबंधित है। मार्जिन क्या होता है? जब आप एमएस वर्ड में कोई पेज पर टाइपिंग करते हैं तो आपने देखा होगा पूरे पेज पर टाइपिंग नहीं होती बाय डिफॉल्ट। पेज के चारों साइड पर कुछ खाली एरिया छोड़ दिया जाता है, ब्लैंक एरिया छोड़ दिया जाता है। पेज में ऑल साइड पर, चारों साइड पर जो खाली एरिया छोड़ा जाता है यही कहलाता है मार्जिन। मार्जिन मार्जिन मतलब पेज में ऑल साइड पर छोड़ा गया ब्लैंक एरिया, ब्लैंक स्थान कहलाता है मार्जिन। पेज पर चार बेसिक मार्जिन होते हैं, top margin, bottom margin, left margin, right margin. Page पर चार बेसिक मार्जिन तो होते हैं, top margin, bottom margin, left margin, right margin. MS Word में by default all margin set होते हैं वन इंच पर। एमएस वर्ड में ऑल मार्जिन सेट होते हैं बाय डिफॉल्ट वन इंच पर, और एमएस वर्ड में जो मार्जिन की स्टाइल होती है वह बाय डिफॉल्ट होती है नॉर्मल। एमएस वर्ड में बाय डिफॉल्ट सभी प्रकार के मार्जिन वन इंच पर सेट होते हैं और डिफॉल्ट मार्जिन स्टाइल कौन सी होती है? नॉर्मल। आप मार्जिन को लेआउट टैब से, मार्जिन को लेआउट टैब से पेज सेटअप ग्रुप से सेट कर सकते हो। मतलब जो मार्जिन ऑप्शन है वह लेआउट टैब के पेज सेटअप ग्रुप में प्राप्त होता है।
एमएस वर्ड में all margin by default one inch पर सेट होते हैं और डिफॉल्ट मार्जिन स्टाइल कौन सी होती है? नॉर्मल। मार्जिन को हम एमएस वर्ड के लेआउट टैब से पेज सेटअप ग्रुप से चेंज कर सकते हैं। एमएस वर्ड में मार्जिन की प्री डिफाइंड मल्टीपल स्टाइल होती हैं। एमएस वर्ड में मार्जिन की मल्टीपल प्री डिफाइंड स्टाइल होती हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, यदि हमें पेज पर चारों साइड, ऑल साइड पर डेढ़ इंच का मार्जिन सेट करना है तो कौन सी मार्जिन स्टाइल यूज करेंगे? एमएस वर्ड में यदि हमें 1.5 इंच मतलब डेढ़ इंच का मार्जिन सेट करना है तो ऐसी कोई बनी बनाई स्टाइल नहीं होती है, हमें कस्टम मार्जिन का यूज करना होता है। कस्टम मार्जिन, कस्टम मार्जिन मतलब हम अपनी आवश्यकता अनुसार उसे सेट कर सकते हैं। एमएस वर्ड में मार्जिन की कई प्रकार की बनी बनाई स्टाइल होती हैं, जैसे कि नॉर्मल, नैरो, मिरर्ड, मॉडरेट, कई प्रकार की होती हैं, लेकिन 1.5 मार्जिन सेट करने के लिए हमें कस्टम मार्जिन को सिलेक्ट करना होगा। इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं। एमएस वर्ड में आप देख सकते हैं जो हमने पेज टाइप किया है, इसमें टॉप मार्जिन है, बॉटम मार्जिन है, लेफ्ट मार्जिन है, राइट मार्जिन है। पेज पर चार बेसिक मार्जिन तो होते हैं। मार्जिन को हम लेआउट टैब से सेट कर सकते हैं। लेआउट टैब में पेज सेटअप ग्रुप होता है, जहां पर हमें मार्जिन दिए जाते हैं। मार्जिन में कई प्रकार की मार्जिन बनी बनाई स्टाइल होती हैं, कई प्रकार की प्री डिफाइंड स्टाइल होती हैं। डिफॉल्ट स्टाइल कौन सी होती है? नॉर्मल। नॉर्मल मार्जिन स्टाइल में सभी margin style by default one inch पर सेट होती है, वन इंच पर। इसके अलावा होती है narrow margin style, moderate margin style, wide margin style और मिरर्ड मार्जिन स्टाइल। लेकिन यहां पर कोई भी ऐसी स्टाइल नहीं है जिसमें सभी मार्जिन 1.5 इंच हो, डेढ़ इंच हो। यदि हमें डेढ़ इंच का मार्जिन सेट करना है तो हमें कस्टम मार्जिन को सिलेक्ट करना होगा और कस्टम मार्जिन में जाकर हमें यहां पर फिल करना होगा 1.5 मार्जिन। यहां से हम सभी मार्जिन को 1.5 पर सेट कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, custom margin के द्वारा हम डेढ़ इंच का मार्जिन सेट कर सकते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडेंट के ब्लैंक प्रकार होते हैं। इंडेंट के ब्लैंक प्रकार होते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हमने आज की वीडियो में ही समझा था। हमने इंडेंटेशन का जो क्वेश्चन समझा था उसमें हमने देखा था कि इंडेंट चार प्रकार के होते हैं। इंडेंट, जिसे इंडेंटेशन भी कहा जाता है, जो कि पैराग्राफ फॉर्मेटिंग का एक फीचर है, जिसे हम होम टैब से या लेआउट टैब से सेट कर सकते हैं, क्योंकि पैराग्राफ ग्रुप जो होता है वह होम टैब में भी होता है, लेआउट टैब में भी होता है। इंडेंट चार प्रकार के होते हैं, एक होता है लेफ्ट इंडेंट, एक राइट इंडेंट, एक फर्स्ट लाइन इंडेंट और एक हैंगिंग इंडेंट। आज की वीडियो में ही हमने इंडेंट से संबंधित सभी क्वेश्चंस को समझा था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, इंडेंट के चार प्रकार होते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटवर्क संगठनों द्वारा निम्न में से किस डोमेन नाम का उपयोग किया जाता है? नेटवर्क संगठनों द्वारा मतलब नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन द्वारा निम्न में से किस डोमेन नेम का उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन डोमेन नेम से संबंधित है। डोमेन नेम से, डोमेन नेम क्या होता है? आप जब कोई वेबसाइट ओपन करते हो वेबसाइट, तो आपको वेबसाइट का यूआरएल टाइप करना होता है। यूआरएल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। जब आप कोई वेबसाइट ओपन करते हो तो आपको उस वेबसाइट का यूआरएल टाइप करना होता है। यूआरएल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, मतलब कि उस वेबसाइट का एड्रेस, वेबसाइट के एड्रेस को क्या कहा जाता है? यूआरएल। आप जब वेबसाइट का एड्रेस टाइप करते हो, फॉर एग्जाम्पल www.google.com, तो यहां पर जो डॉट कॉम है यह एक डोमेन नेम है। इसी प्रकार के dot in, dot net, dot O R G, dot E D U, कई प्रकार के डोमेन नेम होते हैं। मतलब जो डोमेन नेम है वह किसी वेबसाइट के एड्रेस का लास्ट पार्ट होता है। किसी वेबसाइट के यूआरएल का जो लास्ट पार्ट होता है उसे डोमेन नेम कहा जाता है। डोमेन नेम यह रिप्रेजेंट करता है कि कोई वेबसाइट किस प्रकार की है, वेबसाइट के पर्पस को, वेबसाइट के उद्देश्य को दर्शाता है उसका डोमेन नेम। कई प्रकार के डोमेन नेम होते हैं, जैसे कि dot com, dot in, dot net, dot O R G, dot C O dot in, dot E D U, कई प्रकार के डोमेन नेम होते हैं। हमसे पूछा गया है नेटवर्क संगठनों द्वारा निम्न में से किस डोमेन नेम का उपयोग किया जाता है? तो नेटवर्क संगठन यहां लिखा गया है। नेटवर्क संगठन मतलब नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन, और उसका डोमेन नेम क्या होगा? Dot net. Dot net, dot net एक ऐसा डोमेन नेम है जो कि नेटवर्क संगठनों द्वारा उपयोग किया जाता है। डॉट ओ आर जी का यूज ऑर्गेनाइजेशनों में किया जाता है। डॉट कॉम का यूज कॉमर्शियल वेबसाइट में किया जाता है। डॉट ई डी यू का यूज एजुकेशनल साइट में किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, dot net. Network संगठनों द्वारा डॉट नेट नाम का डोमेन नेम यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी का एक प्रकार नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक नेटवर्क टोपोलॉजी का प्रकार नहीं है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से पूछा गया है। हमें चार नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी का एक प्रकार नहीं है। नेटवर्क टोपोलॉजी क्या होती है? नेटवर्क टोपोलॉजी, नेटवर्क टोपोलॉजी किसी नेटवर्क के लेआउट को डिसाइड करती है, किसी नेटवर्क के डिजाइन को, किसी नेटवर्क के आर्किटेक्चर को सेट करने के लिए नेटवर्क टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। मतलब कोई नेटवर्क जब बनेगा तो उसकी स्टाइल कैसी होगी, उसका डिजाइन कैसा होगा, यह सेट करती है टोपोलॉजी। एक कंप्यूटर नेटवर्क को बनाने में कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं। एक नेटवर्क को बनाने में कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं। उन सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली अरेंज करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। एक नेटवर्क को बनाने में कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं, उन सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली अरेंज करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। टोपोलॉजी कई प्रकार की होती हैं, bus topology, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology, hybrid topology. Topology कौन कौन सी है? Bus topology, star topology, ring topology, hybrid topology, mesh topology, tree topology. लेकिन कॉइन नाम की कोई टोपोलॉजी नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, कॉइन नाम की कोई नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं होती है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक इनपुट डिवाइस है? निम्नलिखित में से कौन सी एक इनपुट डिवाइस है? हमें चार यहाँ पर डिवाइस के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस कौन सी डिवाइस होती है? वह डिवाइसेस जिनके द्वारा डेटा को कंप्यूटर में भेजा जाता है, एंटर किया जाता है, वह कहलाती हैं इनपुट डिवाइस। जैसे कि keyboard, mouse, light pen, scanner, track ball, joystick, OMR, OCR, कई प्रकार की इनपुट डिवाइस होती हैं। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक इनपुट डिवाइस है। तो ऑप्शन नंबर ए है स्पीकर। स्पीकर तो एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें ऑडियो डेटा आउटपुट में प्रदान करती है। मॉनिटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। मतलब आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा option number C, light pen. Light pen एक इनपुट डिवाइस है जो कि एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होती है। लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है जिसे पॉइंटिंग डिवाइस भी कहा जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, light pen. Light pen एक इनपुट डिवाइस भी है, लाइट पेन को पॉइंटिंग डिवाइस भी कहा जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पहला नेटवर्क उन्नीस सौ उनहत्तर में अस्तित्व में आया? निम्नलिखित में से कौन सा फर्स्ट नेटवर्क 1969 में अस्तित्व में आया था? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क की हिस्ट्री से संबंधित है। हमें चार नाम दिए गए हैं और हमें यहां पर बताना है निम्नलिखित में से कौन सा पहला नेटवर्क उन्नीस सौ उनहत्तर में अस्तित्व में आया। यहां पर आपको तीन चार क्वेश्चन तैयार करने हैं। फर्स्ट नेटवर्क का नाम है, फर्स्ट नेटवर्क का नाम है ARPANET. ARPANET, ARPANET first network है जिसका फुल फॉर्म होता है advance research project agency network. Advance research project agency network. ARPANET एक पहला नेटवर्क है जिसका फुल फॉर्म होता है advanced research project agency network. यह नेटवर्क उन्नीस सौ में बनाया गया था और इस नेटवर्क को यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया था। यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट के द्वारा इसे बनाया गया था। तो पहला नेटवर्क है अर्पानेट, जिसका फुल फॉर्म होता है advanced research project agency network, जिसे उन्नीस सौ उनहत्तर में यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया था। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्पानेट। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वायरस का एक प्रकार नहीं है? निम्न में से कौन सा वायरस का एक प्रकार नहीं है? यह क्वेश्चन वायरस से संबंधित है। निम्न में से कौन सा वायरस का एक प्रकार नहीं है? वायरस क्या होता है? वायरस वायरस एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होता है। वायरस एक सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम होता है। वायरस एक सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम होता है जिसे कोडिंग प्रोग्रामिंग के द्वारा बनाया जाता है। जिस प्रकार से अदर सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं कोडिंग और प्रोग्रामिंग के द्वारा, उसी प्रकार से बनाया जाता है वायरस को। वायरस भी एक सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम होता है। बस यह जो सॉफ्टवेयर होता है यह हमारे लिए नुकसानदायक होता है, हमारे कंप्यूटर के लिए हार्मफुल होता है। वायरस के द्वारा कंप्यूटर में किसी प्रकार का नुकसान पहुंचाया जा सकता है। वायरस ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर को या डेटा को हार्मफुल होता है, नुकसानदायक होता है। वायरस का फुल फॉर्म क्या होता है? वायरस का फुल फॉर्म होता है vital information resource under siege. Vital information resource under siege, vital information resource under siege virus का फुल फॉर्म होता है। और वायरस से प्रोटेक्शन के लिए, वायरस से सुरक्षा के लिए एंटीवायरस का यूज किया जाता है। वायरस से प्रोटेक्शन के लिए या वायरस से सुरक्षा के लिए एंटीवायरस प्रोग्राम का यूज किया जाता है। हमें चार नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन सा वायरस का एक प्रकार नहीं है। तो फाइल इन्फेक्टर, यह तो वायरस का प्रकार है, बूट सेक्टर भी वायरस का प्रकार है, मैक्रो भी वायरस का प्रकार है, लेकिन byte code, byte code virus का प्रकार नहीं है, जो कि जनरली जावा प्रोग्रामिंग के द्वारा जनरेट किया जाता है। जब हम जावा के प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं तो जावा का जो प्रोग्राम होता है वह बाइट कोड को जनरेट कर देता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, byte code virus का प्रकार नहीं है। बाइट कोड तो एक प्रोग्रामिंग में यूज होने वाला कोड होता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होती है? एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होती है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है और यदि आप हमारे प्रीवियस वीडियोस को देख रहे हैं तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होती है? हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में फॉन्ट साइज से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन को तैयार किया है। यहां पर आपको कई प्रकार के क्वेश्चन फिर से तैयार करने मिलेंगे। फॉन्ट साइज क्या होती है?
Font size MS Word में जो टाइपिंग होती है, जो टेक्स्ट टाइप किया जाता है, उसकी साइज सेट करने की सुविधा देती है। जब हम एमएस वर्ड में कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं तो उस टेक्स्ट को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, आकर्षक बनाने के लिए फॉर्मेटिंग की जाती है। फॉर्मेटिंग के लिए एमएस वर्ड में एक फॉन्ट ग्रुप होता है, जहां पर फॉर्मेटिंग करने के लिए कई प्रकार के विकल्प उपलब्ध होते हैं। उसी में से एक विकल्प होता है font size. By default font size होती है एमएस वर्ड में 11। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है? 11। एमएस वर्ड की डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी है? 11। हम एमएस वर्ड में फॉन्ट साइज को मिनिमम कर सकते हैं 1 तक और एमएस वर्ड में फॉन्ट साइज को मैक्सिमम कर सकते हैं 1638 तक। एमएस वर्ड में मिनिमम फॉन्ट साइज कितनी होती है? 1 और मैक्सिमम कितनी होती है? 1638। लेकिन यदि आपसे पूछा जाता है फॉन्ट साइज के ड्रॉप डाउन लिस्ट में, फॉन्ट साइज के ड्रॉप डाउन लिस्ट में मिनिमम फॉन्ट साइज कितनी होती है, तो फॉन्ट साइज के ड्रॉप डाउन लिस्ट में मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 8 और मैक्सिमम होती है 72। एमएस वर्ड में जो फॉन्ट साइज की लिस्ट होती है, फॉन्ट साइज का ड्रॉप डाउन लिस्ट होता है, उसमें मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 8 और मैक्सिमम होती है 72। जबकि हम एमएस वर्ड में फॉन्ट साइज को मिनिमम कर सकते हैं 1 तक, मैक्सिमम कर सकते हैं 1638 तक, लेकिन जो फॉन्ट साइज की ड्रॉप डाउन लिस्ट होती है उसमें मिनिमम होती है 8, मैक्सिमम होती है 72। यदि आप एमएस वर्ड में फॉन्ट साइज को शॉर्टकट की से बढ़ाना चाहते हो तो शॉर्टकट की होती है control shift greater than. Control shift greater than से फॉन्ट साइज को बढ़ाया जाता है और कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से फॉन्ट साइज को घटाया जाता है। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से फॉन्ट साइज को बढ़ाया जाता है, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से फॉन्ट साइज को घटाया जाता है। यदि आप फॉन्ट साइज को सिंगल सिंगल पॉइंट बढ़ाना चाहते हैं, सिंगल सिंगल पॉइंट, इन शॉर्टकट की से फॉन्ट साइज को मल्टीपल पॉइंट के साथ बढ़ाया जाता है और घटाया जाता है। यदि हमें फॉन्ट साइज को सिंगल पॉइंट से बढ़ाना है तो हम कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करेंगे। फॉन्ट साइज को सिंगल पॉइंट से बढ़ाने के लिए कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट यूज करना होता है और फॉन्ट साइज को सिंगल पॉइंट से घटाने के लिए कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करना होता है, कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट। अब हम इन सभी ऑप्शन को एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है। एमएस वर्ड में होम टैब के अंतर्गत फॉन्ट ग्रुप होता है, जहां पर हमें फॉन्ट साइज नाम का ऑप्शन दिया जाता है। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज होती है 11। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है? 11। आप जब इस फॉन्ट साइज के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो मिनिमम फॉन्ट साइज आपको दिखेगी 8 और मैक्सिमम दिखेगी 72। मतलब एमएस वर्ड में जो ड्रॉप डाउन लिस्ट होती है फॉन्ट साइज की, इसमें मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 8, मैक्सिमम होती है 72।
और फॉन्ट साइज डिफॉल्ट कितनी होती है? 11। अब यदि आपको फॉन्ट साइज को शॉर्टकट की से बढ़ाना है तो आप कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन का यूज कर सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से फॉन्ट साइज को बढ़ाया जाता है और फॉन्ट साइज को हम बढ़ाकर 1638 तक कर सकते हैं। और यदि फॉन्ट साइज को शॉर्टकट की से घटाना है तो कंट्रोल शिफ्ट लेस देन का यूज किया जाता। कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से फॉन्ट साइज को घटाया जाता है और फॉन्ट साइज को हम मिनिमम 1 तक कर सकते हैं, 1 तक। अब यदि फॉन्ट साइज को सिंगल सिंगल पॉइंट बढ़ाना है तो हम कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करेंगे जो कि फॉन्ट साइज को सिंगल पॉइंट से बढ़ाता है, और कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करने पर जो हमारी फॉन्ट साइज है वह सिंगल पॉइंट से घट जाती है, डिक्रीज हो जाती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, MS Word में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज 11 होती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा डेटा सुरक्षा से संबंधित एक खतरा है? निम्न में से कौन सा डेटा सुरक्षा से संबंधित एक खतरा है? यह क्वेश्चन हमसे पूछा गया है साइबर सिक्योरिटी से, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से। निम्न में से कौन सा डेटा सुरक्षा मतलब डेटा सिक्योरिटी से संबंधित एक थ्रेट या खतरा है? ऑप्शन नंबर ए क्या है? फिशिंग। ऑप्शन नंबर बी क्या है? ब्राउजर। ऑप्शन नंबर सी क्या है? एपलेट। ऑप्शन नंबर डी है एनिमेशन। यहां पर जो एक खतरा, एक थ्रेट हमें दिया गया है वह है फिशिंग। फिशिंग फिशिंग एक साइबर थ्रेट है जो कि जनरली ईमेल के माध्यम से किया जाता है। यूजर को ईमेल भेजकर कोई ऐसी लिंक दी जाती है जिस पर यूजर क्लिक करता है तो यूजर का डेटा कॉपी कर लिया जाता है, यूजर के डेटा का मिसयूज किया जाता है। तो फिशिंग डेटा सिक्योरिटी से संबंधित एक थ्रेट है, एक खतरा है जो कि जनरली ईमेल के माध्यम से यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फिशिंग। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब ब्राउजर में न्यू टैब ओपन करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? वेब ब्राउजर में न्यू टैब ओपन करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन वेब ब्राउजर से पूछा गया है। वेब ब्राउजर क्या है? वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका उपयोग वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने के लिए किया जाता है। वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका उपयोग वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने के लिए किया जाता है। कई प्रकार के वेब ब्राउजर होते हैं जैसे कि Google Chrome, Opera Mini, Mozilla Firefox, Internet Explorer, यह सभी वेब ब्राउजर होते हैं जो कि एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका उपयोग वेब पेज और वेबसाइट को ओपन करने के लिए किया जाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, वेब ब्राउजर में न्यू टैब ओपन करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। यहां पर आपको चार क्वेश्चन तैयार करने हैं। वेब ब्राउजर में नया टैब ओपन होता है कंट्रोल प्लस टी से।
कंट्रोल प्लस टी से हम नया टैब ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस एन से वेब ब्राउजर की नई विंडो ओपन हो जाएगी। कंट्रोल प्लस एन से वेब ब्राउजर की एक और विंडो ओपन होगी। कंट्रोल टी से वेब ब्राउजर में नया टैब ओपन होगा। कंट्रोल डब्ल्यू से हम सिलेक्टेड टैब को क्लोज कर सकते हैं। जो भी टैब अभी सिलेक्ट है उसको क्लोज करना तो कंट्रोल डब्ल्यू और control plus D, control plus D bookmark या फेवरेट की शॉर्टकट की होती है। बुकमार्क या फेवरेट के लिए कंट्रोल प्लस डी का यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, control plus T से न्यू टैब को ओपन किया जा सकता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में डिफॉल्ट स्लाइड लेआउट क्या होता है? पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में डिफॉल्ट स्लाइड लेआउट क्या होता है? यह क्वेश्चन पावर पॉइंट से पूछा गया है। पावर पॉइंट से, पावर पॉइंट जो कि एक प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर होता है। पावर पॉइंट का यूज किसी टॉपिक पर प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किया जाता है। अभी हम आपको यह सभी जो क्वेश्चन तैयार करा रहे हैं, यह सभी क्वेश्चन आपको हम पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से ही तैयार करा रहे हैं। हमने सभी क्वेश्चंस को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पर टाइप किया है, जिसको हम आपके सामने प्ले कर रहे हैं। तो पावर पॉइंट एक प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किया जाता है। पावर पॉइंट की जो फाइल होती है, फाइल, उसे कहा जाता है प्रेजेंटेशन। पावर पॉइंट में बनने वाली फाइल को क्या कहा जाता है? प्रेजेंटेशन। और फाइल के अंदर जो पेज यूज होता है, पेज, उसे कहा जाता है स्लाइड। स्लाइड मतलब पावर पॉइंट की फाइल हो गई प्रेजेंटेशन, और प्रेजेंटेशन के अंदर बहुत सारी क्या होती हैं? स्लाइड। स्लाइड मतलब पावर पॉइंट का पेज। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में डिफॉल्ट स्लाइड लेआउट क्या होता है? जब आप पावर पॉइंट में कोई भी प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो आपको बाय डिफॉल्ट एक स्लाइड दी जाती है, सिंगल स्लाइड, जो कि होती है टाइटल स्लाइड। टाइटल स्लाइड। और एमएस वर्ड में डिफॉल्ट स्लाइड लेआउट भी क्या होता है? टाइटल स्लाइड। टाइटल स्लाइड वह स्लाइड होती है जिस पर हमारे प्रेजेंटेशन का टॉपिक लिखा जाता है, प्रेजेंटेशन का टाइटल लिखा जाता है। बाय डिफॉल्ट एक स्लाइड हमें मिलती है जो कि कौन सी होती है? टाइटल स्लाइड। तो पावर पॉइंट में डिफॉल्ट स्लाइड लेआउट क्या होता है? टाइटल स्लाइड। नई स्लाइड को ऐड करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एम। पावर पॉइंट में नई स्लाइड ऐड करने की शॉर्टकट की होती है control M. Default slide layout कौन सा होता है? टाइटल स्लाइड। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो आज की वीडियो में हमने CPCT Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिल जाते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।